जय श्री राम भक्तों। भक्तों, इस महामंत्र में इतनी शक्ति है कि इसके आगे ब्रह्मांड की कोई भी समस्या एक पल भी नहीं टिक सकती। इसके एक बार बोलने मात्र से चाहे कोई किसी भी प्रकार की समस्या हो, दुख हो, तकलीफ हो, सब दूर हो जाएंगी। कोई भी आपकी मनोकामना हो वो पूरी हो जाएगी। इसके एक बार बोलने मात्र से सभी पापों से मनुष्य को छुटकारा मिल जाता है। तो चलिए जान लेते हैं कि कौन सा वो महामंत्र है। भक्तों, अनंत कोटि मंत्र हैं इस दुनिया में, लेकिन जो महामंत्र होता है उसकी तो कुछ बात ही अलग होती है। स्कंद पुराण में वेद व्यास जी ने कहा है कि जो लोग राम नाम महामंत्र का उच्चारण करते हैं, उन्होंने क्या कहा है? राम नाम महामंत्र है। खाते पीते, सोते, चलते और बैठते समय, सुख में या दुख में राम मंत्र का जप करते हैं, उन्हें दुख, दुर्भाग्य व व्याधि का भी भय नहीं रहता। प्रभु श्री राम सभी प्रकार के सुखों के देने वाले स्वामी हैं, दीन दुखियों पर दया करने वाले कृपालु हैं। राम नाम में ही इतनी शक्ति है, राम नाम ही महामंत्र है। क्यों? क्योंकि राम नाम आदि और अनादि है, ना इसका इसकी शुरुआत है ना इसका अंत है। ये राम नाम सतयुग में भी था और जब ये सृष्टि नहीं थी तब भी था, अब भी है। जब बच्चा पैदा होता है तो राम नाम के गीत गाए जाते हैं, जब मृत्यु होती है तो राम नाम सत्य बोला जाता है, और जब ब्याह शादी होती है तब भी राम नाम के गीत गाए जाते हैं। कुछ भी हो जाए तो ये कहा जाता है, हे राम तूने ये कर दिया। जब बारिश होती है तो कहा जाता है कि राम बरस रहा है। क्यों और कोई नाम नहीं लिया जाता? क्यों राम नाम ही लिया जाता है? क्यों? क्योंकि ये महामंत्र है। राम नाम का भी आप जप करते हो तो भी निश्चित ही आपके जीवन की सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। लेकिन एक, एक ऐसा विजय मंत्र बता दिया गया है जो कि स्वयं प्रभु ने दिया है और वेद व्यास जी ने इसका वर्णन स्कंद पुराण में किया है। मंत्र इस प्रकार है कि मंत्र है श्री राम जय राम जय जय राम। ये महामंत्र है। मंत्र आपने कई बार सुना भी होगा और इसका आपने जप भी किया होगा, लेकिन शायद आपको इसकी शक्ति का अंदाजा नहीं होगा। इस मंत्र में इतनी शक्ति है कि आपको कितनी भी बड़ी दुविधा से निकाल सकता है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसका उच्चारण या जप करने के लिए किसी भी नियम, किसी भी विधि के पालन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस मंत्र को आप दिन के किसी भी समय कहीं पर भी हो, चाहे शुद्ध हो चाहे अशुद्ध हो, मन के द्वारा एनी टाइम इसका जप कर सकते हो। तो भक्तों, इस मंत्र में श्री राम और जय तीन शब्दों को एक खास क्रम में दोहराया गया है। श्री का मतलब है कि लक्ष्मी स्वरूपा सीता या शक्ति। राम शब्द से रा का मतलब है अग्नि, अग्नि जो दाह करने वाली है तथा संपूर्ण दुष्कर्मों का नाश करती है। और मैं का यहाँ मतलब है जल तत्व। जल को जीवन माना जाता है, इसलिए इस मंत्र में मैं से तात्पर्य जीवात्मा से है। इस मंत्र का पूरा अर्थ इस तरह होता है कि वह शक्ति जो संपूर्ण दूषित कर्मों का नाश करते हुए जीवन का वर्णन करती हो या आत्मा पर विजय प्राप्त करती हो। इसलिए कोई भी इस मंत्र का नियमित रूप से जाप करता है तो वह अचानक आने वाली परेशानी से बचा रहता है। जीवन की कोई भी मुश्किल उसकी उन्नति में बाधा नहीं बनती है। तो बहुत ही सरल है मंत्र, दोबारा बता देते हैं। श्री राम जय राम जय जय राम, तारक मंत्र इसको कहा जाता है। तो आप इस मंत्र को किसी भी समय जितना आपके पास टाइम हो एक जगह बैठकर जपें इसको, चलते फिरते सारे दिन कार्य करते करते मन में इसको गुनगुनाते रहें। क्योंकि जब राम नाम के आगे ये श्री और श्री राम जय राम जय जय राम इसका पूरा अभी जो हमने अर्थ बताया तो इसकी शक्ति अनंत गुना बढ़ जाती है। तो आपके सारे कष्टों को ये तत्काल दूर कर देगा। एक बार बोलते ही ये इसमें इतनी शक्ति है कि एक बार बोलते ही आपके सभी दुखों को दूर कर दे, बशर्ते कि आपका मन एकाग्र हो, आपका पूर्ण श्रद्धा विश्वास हो। तो भक्तों, आपका जीवन तत्काल बदल जाएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।